हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल Rani's creative home में आपका स्वागत है। तो इस कोरोना काल में सभी लोग रेस्टोरेंट को बहुत मिस कर रहे होंगे और सबसे ज़्यादा रेस्टोरेंट की kadai paneer को। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ kadai paneer, वो भी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। और आज मैं आपको रेस्टोरेंट का kadai paneer बनाने का सीक्रेट भी बताऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पे हम हमारी सब्जियों को देख लेते हैं। यहाँ पे हमें चाहिए शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज और पनीर। तो अब हम हमारी सब्जियों को धो लेते हैं और फिर इनको काट लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च को कुछ इस तरह छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और यहाँ पे प्याज को भी हमने कुछ इसी तरह चौकोर में काट लिया है। और यहाँ पे टमाटर लिए हैं, ये हमने पनीर काट लिया है। और यहाँ पे एक और बार मैंने प्याज और यहाँ पे धनिया, लहसुन, हरी मिर्च को ले लिया है। तो आइए देखते हैं अब हमें मसालों में क्या-क्या चाहिए। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच जीरा, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच पनीर मसाला, एक चम्मच गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक और दो तेज पत्ते। और kadai paneer का सीक्रेट अमूल फ्रेश क्रीम। जी हाँ दोस्तों, रेस्टोरेंट में इसी फ्रेश क्रीम को डाला जाता है जिससे kadai paneer में एकदम बढ़िया स्वाद आ जाता है। मैं आपको इस फ्रेश क्रीम की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो चलिए दोस्तों, अब हम kadai paneer बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई को गरम करेंगे और उसमें तेल डाल देंगे। और अब हम इस तेल में हमारी पनीर को फ्राई कर लेंगे। इसको हमें लो फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो अब इनके गोल्डन ब्राउन होने के बाद अब हम इनको निकाल लेंगे। अब हम इनको निकालने के बाद हम इसमें से थोड़ा सा तेल निकाल लेंगे। तो अब इस तेल में हम लहसुन डाल देंगे और थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल देंगे। उसके बाद अब हम इसमें प्याज डाल देंगे और टमाटर डाल देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए फ्राई होने देंगे। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं ये फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसको ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम हमारी चॉप की गई सब्जियों को तल लेंगे। हमें इनको ज़्यादा नहीं तलना है, बस इनका थोड़ा सा कच्चापन चला जाए, हमें बस उतना ही तलना है। तो फ्रेंड्स, जब तक हमारी सब्जियां तलती हैं तब तक हम, हम हमारे मसाले को पीस लेते हैं क्योंकि ये ठंडा हो चुका है। तो आप देख सकते हैं हमने हमारे मसाले की एक प्योरी बनाकर तैयार कर ली है। तो अब हम हमारी सब्जियों को भी निकाल लेंगे। देख सकते हैं कि ये बिल्कुल तल चुकी हैं। अब हम एक कढ़ाई को गर्म करेंगे और उसमें तेल डालेंगे।
अब हम इसमें हम डालेंगे जीरा और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो तेज पत्ते। तो अब हम इसमें हमारी ग्राइंड की गई प्यूरी को डाल देंगे और इसको पाँच से छः मिनट के लिए फ्राई होने देंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारा मसाला फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर और फिर उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और उसके बाद हम डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर और फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। और अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद अब हम इसमें आधी चम्मच पनीर मसाला डाल देंगे और फिर इसमें दो चम्मच अमूल फ्रेश क्रीम मिला देंगे। और अब हम इसको एक मिनट के लिए फ्राई होने देंगे। एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें हमारी फ्राइड सब्जियाँ को मिला देंगे और फिर उसके बाद हम इसमें हमारी फ्राइड पनीर को भी मिला देंगे। क्योंकि हमारी सारी सब्जियाँ और पनीर और मसाला तीनों चीज़ें फ्राइड हैं तो अब हम इसको सिर्फ पाँच मिनट के लिए फ्राई होने देंगे। तो अब हम इसको ढक देते हैं और इसको पाँच मिनट के लिए फ्राई होने देते हैं। तो आप देख सकते हैं अब हमारी सब्ज़ी पककर तैयार है। तो अब हम इसमें हमारा आधा चम्मच पनीर मसाला डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया और हमारी अमूल फ्रेश क्रीम को डाल रही हूँ और मैं थोड़ा सा इसमें पनीर ग्रेट करके भी डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स, हमारी kadai paneer बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने इसकी प्लेटिंग कर ली है। तो आप देख सकते हैं ये देखने में कितनी टेस्टी और यम्मी लग रही है। तो आप भी इस तरह इसका मज़ा लीजिए और हमारे चैनल Rani's creative home को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। So thanks for watching, bye bye.